डेट निकल गई है, लेकिन पीरियड्स नहीं हो रहे हैं तो रिलैक्स, परेशान ना होए, गहरी सांस लें और आज की वीडियो ध्यान से देखें। एक महिला होना आसान काम नहीं है, है ना? हर महीने पीरियड्स, क्रैम्प्स, मूड स्विंग, सिर्फ इसी का सामना नहीं करना है, पीरियड्स की डेट का हिसाब भी रखना पड़ता है। पीरियड्स होना जितना दर्दनाक होता है, उनसे कहीं ज़्यादा उनका बेवजह लेट हो जाना, ज़्यादा जल्दी आ जाना, डेट का गड़बड़ा जाना, डेट भूल जाना, ये सब ज़्यादा चिंता का विषय बन जाता है। तो हेलो एवरीवन, मैं हूं Jaya Malik और आज की वीडियो में हम बात करेंगे सात ऐसे कारणों के बारे में जिसकी वजह से या तो आपके पीरियड्स होते ही नहीं हैं, या लेट हो जाते हैं, या बहुत मतलब या फिर दो तीन महीने में एक ही बार हो जाते हैं। और साथ ही जानेंगे कि अगर ऐसी सिचुएशन है तो इसमें करना क्या चाहिए। तो आज की वीडियो को आपने पूरा ध्यान से देखना है अगर आप ऐसी प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं, अगर आप किसी को जानते हैं अपने वेल नोन में जो ऐसी प्रॉब्लम से जूझ रहे हैं तो आज की वीडियो आप उन्हें शेयर ज़रूर कीजिएगा। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों आपको इस वीडियो को लाइक करना है, पहली बार आए हो मेरे चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब करना है, पास में एक बेल आइकन है उसको भी ज़रूर हिट करना है ताकि ज़रूरी वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिल जाए। इंस्टाग्राम पे मुझे फॉलो कर सकते हैं, इंस्टाग्राम हैंडल है Jaya Malik एटी वन, जहाँ पर आप मुझे वीडियो से रिलेटेड अपने क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अगर आप कमेंट सेक्शन में पूछने में कंफर्टेबल फील नहीं करते हैं तो आप डायरेक्टली मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, अपने क्वेश्चन पूछिए, मैं आपको जवाब ज़रूर दूंगी। इससे पहले भी दोस्तों मैं अपने चैनल पर ढेर सारे वुमेन हेल्थ एंड हाइजीन से रिलेटेड वीडियो शेयर कर चुकी हूँ, जिनकी प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स से आई बटन में ज़रूर मिल जाएगा। इनकेस आप चेक करना चाहते हैं तो चेक कर सकते हैं। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो और जानते हैं ऐसे कौन से कारण हैं जिनकी वजह से आपके पीरियड्स बेवजह लेट हो जाते हैं। नंबर एक है आपके वेट में फ्लक्चुएशन होना, या तो आपका वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ा है या घटा है। अगर आपके वज़न में कोई भी फ़र्क दिखता है तो सबसे पहले आपकी मेंस्ट्रुअल साइकिल में बदलाव आ जाता है। आपकी बॉडी आपके वेट के अकॉर्डिंग ही काम करती है। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, अगर आपका वज़न बहुत ज़्यादा कम है तो आपको हेल्दी डाइट ज़्यादा लेनी चाहिए, अपनी भोजन की मात्रा ज़्यादा बढ़ा लेना चाहिए। अगर आप ओवर वेट हैं तो आप डाइटिंग की तरफ ध्यान दीजिए, exercise शुरू कर दीजिए, स्विमिंग शुरू कर दीजिए, मॉर्निंग वॉक शुरू कर दीजिए। कहने का मतलब है कि अपने वज़न कम करने की तरफ ध्यान दीजिए। नंबर दो है स्ट्रेस।
अगर आप ज़रूरत से ज़्यादा स्ट्रेस लेते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा सोचते हैं, बेवजह सोचते हैं, तो इसका मतलब आप स्ट्रेस ले रहे हैं, तो ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि स्ट्रेस आपकी हेल्थ का सबसे बड़ा दुश्मन है। स्ट्रेस आपके हार्मोनल बैलेंस को बिगाड़ सकता है, जिसकी वजह से आपके periods late हो सकते हैं। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए? आपको कोई ना कोई हॉबी का आप सहारा ले सकते हैं, आप मेडिटेशन कर सकते हैं, आप कोई अपनी मनपसंद हॉबी जैसे कि cooking, singing, listening music, swimming, dancing, painting, ये वगैरह कर कर आपको जो है स्ट्रेस कम करने में काफ़ी मदद मिलेगी। आप exercise कीजिए, मॉर्निंग वॉक पे जाइए। आप अगर टीवी देखते हैं तो टीवी में ऐसे हंसी मजाक वाले सीरियल्स देखें जिससे आपके स्ट्रेस में कम होने में मदद मिले। नंबर तीन है ब्रेस्ट फीडिंग। अगर आप बच्चे को दूध पिलाती हैं यानी कि ब्रेस्ट फीड कराती हैं तो ये हो सकता है कि आपकी साइकिल जो है डिस्टर्ब हो जाए और ऐसा भी हो सकता है कि आपके पीरियड्स जो हैं वो कुछ महीनों के लिए मिस हो जाएं। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, ज़्यादा घबराना नहीं चाहिए, चिंता की कोई बात नहीं है, ये नॉर्मल है। जब आप ब्रेस्ट फीड बंद कर देंगी तो धीरे धीरे आपकी पीरियड साइकिल भी नॉर्मल हो जाएगा। पर एक ज़रूरी बात मैं आपको बताना चाहूँगी कि इस दौरान अगर आप अपने पार्टनर के साथ बिना किसी प्रोटेक्शन के रिलेशन रखती हैं तो ये चांसेस हो सकते हैं कि आप प्रेग्नेंट हो। तो अगर आपको डाउट है कि आपने अपने पार्टनर के साथ रिलेशन रखा है और आपको पीरियड्स नहीं हो रहे और आप ब्रेस्ट फीड भी कराती हैं तो आप pregnancy का टेस्ट भी ज़रूर चेक कर लीजिए, क्योंकि 10 में से 7 महिलाओं को ये डाउट रहता है या वो कंफ्यूज रहती हैं, उनको ऐसा लगता है कि हम तो ब्रेस्ट फीड कराते हैं, बच्चों को दूध पिलाते हैं तो हमें पीरियड्स मिस हो रहे हैं, ये नॉर्मल है। मैं आपको सलाह दूंगी कि अगर आपने रिलेशन रखा है without any protection with your partner तो आप अपना pregnancy चेकअप भी करिए। Pregnancy नहीं निकलती तो it's okay, normal है, आप ब्रेस्ट फीड कराती हैं, जब बंद कर देंगे तो पीरियड्स नॉर्मल हो जाएंगे। कई महिलाएं ऐसी हैं जो इस धोखे में रहती हैं कि हम ब्रेस्ट फीड कराती हैं और हमें पीरियड्स नहीं हो रहे हैं और उनको निकलती है चार महीने की pregnancy. तो ये सारी चीज़ों को आप ध्यान में ज़रूर रखिएगा। नंबर चार है बर्थ कंट्रोल पिल्स। अगर आप बर्थ कंट्रोल पिल्स लेना शुरू करती हैं या अचानक ही छोड़ देती हैं तो आपकी साइकिल डिस्टर्ब ज़रूर हो जाती है, क्योंकि बर्थ कंट्रोल पिल्स लेने से एग्स बनते ही नहीं हैं, तो हो सकता है आपको पीरियड्स ना हो। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, आपको बर्थ कंट्रोल पिल्स लेना अवॉइड करना चाहिए। नंबर पाँच है कि आपको पीसीओएस है। पीसीओएस यानी पॉलीसिस्टिक ओवरी सिंड्रोम, जिससे भारत की लगभग 20% महिलाएं ग्रस्त हैं और इस स्थिति में बॉडी मेल हार्मोन्स ज़्यादा बनाती है, जिसके कारण एग नहीं बनते हैं। तो हो सकता है कि आपको पीसीओएस है, जिसके कारण आपको पीरियड्स नहीं होते हैं। तो ऐसे में क्या करना चाहिए, ऐसे में आपको अपने गायनेकोलॉजिस्ट के द्वारा बताया हुआ पीसीओएस का पूरा treatment लेना चाहिए, हेल्दी एक्टिव लाइफस्टाइल को अपनाना चाहिए, पौष्टिक आहार ही लेना चाहिए, exercise वगैरह करना चाहिए। नंबर छः है, हो सकता है आप ज़रूरत से ज़्यादा exercise करती हैं।
ज़्यादा exercise करना भी हमारे शरीर के लिए ख़तरनाक हो सकता है। ज़्यादा वर्कआउट करना हमारे शरीर के लिए ठीक नहीं रहता है। ज़्यादा वर्कआउट, ज़रूरत से ज़्यादा वर्कआउट और exercise करने से शरीर में एस्ट्रोजन का लेवल कम हो जाता है, जिसके कारण आपके पीरियड्स इरेगुलर हो सकते हैं। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, आपको लिमिटेड exercise करनी चाहिए, क्योंकि आप और मैं भली बात ही जानते हैं कि excess of everything is bad. तो ज़रूरत से ज़्यादा exercise आपका शरीर ख़राब भी कर सकती है। नंबर सात है पेरी मेनोपॉज। पेरी मेनोपॉज का मतलब है आप करीब करीब मेनोपॉज के नज़दीक आ गए हैं, जिसका सबसे पहला साइन होता है irregular periods. तो अगर आपकी उम्र जो है वो मेनोपॉज के नज़दीक आ चुकी है तो आप घबराइए नहीं, इसके अंदर आपको periods late होंगे, क्योंकि इसके अंदर आपका जो एस्ट्रोजन का लेवल है वो काफ़ी कम हो जाता है। तो ऐसे में आपको क्या करना चाहिए, ऐसे में आपको घबराना नहीं चाहिए। मैं आपको ये बोलूँगी कि ये नेचुरल प्रोसेस है, तो इसमें आप घबराएं नहीं, बस अपना एक हेल्दी एक्टिव लाइफस्टाइल को फॉलो करें। आशा करती हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। पसंद आई तो लाइक ज़रूर दे के जाइएगा। पहली बार आए थे तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करके जाइएगा। अंत में यही आपको बोलना चाहूँगी कि अपना ख्याल रखें, अपनी हेल्थ का ख्याल रखें, खुश रहें, स्ट्रेस कम लें और मिलती हूँ अगली वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिएगा। Bye bye.